हालो दोस्तों कैसे आप सभी मैं आपके साथ देख्षा एक बार फिर हाजर हूँ एक बेहद ही बड़िया मूवी जिसका आपको सबेसपरी से इंतजार था जी हा मैं बात कर रही हूँ के जीएफ चेप्टर टू की और उसका रिव्यू लेकर मैं आप सभी के सामने हाजर कहानी है और क्या ये कहानी इस बार जादा मजबूत है या आप नहीं तो आपको अब संस्पेंट से परदा उठाते हैं और बताते हैं कि KGF 2 काफी जादा अच्छी बताई जा रही है और जिस तरह से एक आने की शुरुआत होती है वो काफी ज़दा इंट्रस्टिंग है और जिस तरह से इस फिल्म में यश्ट है ही साथ ही इस फिल्म की जो रोश्नी है जिसे कहेंगे कि चार चांद लगाया है वो है संजदत बने अधीरा का रोल निभा रहे है और साथ ही रवीना टंडन जी हैं आपको बता दें कि KGF शेप्टर 2 में इस बार आपको बॉलिव जिस तरह से अपनी रोल निभाएंगे वो भी बेहद ही आप लोगों को मज़ा आने वाला है यानि कि पिच्चर जो है वो काफी ज़्यदा फुल एक्शन है और साथ ही जिस तरह से लोगों ने KGF शेप्टर 1 को पसंद किया उसी तरह से लोगों को KGF शेप्टर 2 भी पसंद आने वाला है जी हां क्योंकि जिस तरह से KGF शेप्टर 1 में कहानी खत्म हो जाती है वहीं अब हमें KGF 2 में ये देखने को मिलेगा कि किस तरह से यश जो है रोकी जो है वो अब रोकी पहपुराने वाला रोकी नहीं रहा बलकि रोकी भाई बन चुका है यानि कि KG का किंग मन चुका है और अपने भाई को वो ये KGF का जो राज है वो सवहम के चला जाता है और इसके बाद कहानी में काफी उतार चड़ावाते हैं कि सरहा से अब रोकी जो है वो सिर्फ उसका ध्यान ये है कि आखिर वो अपना जो राज्य है उसको कैसे आगे बढ़ाए व्यपार कैसे अच्छा करें ये सब देखने वाली बात होगी लेकिन यहां कहानी बिगडेगी तब जब रोकी प्यार में पड़ जाएगा जी हां रोकी जब प्यार में पड़ेगा तो सब काम जो है वो जो है चौपट होने वाला है और उसके बाद किस तरहा से संजदत की एंट्री होगी और किस तरहा से रविना टंडन आती है ये जो है फैंस को काफी जदा एक्साइटेड कर देगा और जो फिल्म है उसका जो कहते हैं कि फिल्म का जो क्लाइमेक्स होता है वो सबसे जदा बहतरीन होता है और केजी एफ शेप्टर टू में कुछ ऐसा ही देखन को मिला केजी एफ शेप्टर टू जब आप देखेंगी तो क्लाइमेक्स में जो है बहुत कुछ देखने को मिलने वाला है कि सरहा से पूरी की पूरी कहानी पलेट जाएगी और वही सबसे ददा लोगों को पसंद आएगा अगर आप भी केजी एफ शेप्टर टू को मिस न